स्टूडेंट मैं Kirti Paroha class eleventh biology में आपका बहुत स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम करेंगे आपके यूनिट फिफ्थ के अंतिम चैप्टर जो है रासायनिक समन्वय तथा विनियमन। हमें अच्छे से पता है कि हार्मोन्स एक ऐसे रासायनिक पदार्थ होते हैं जो नलिका विहीन ग्रंथियों से स्रावित होते हैं और इनकी सूक्ष्म मात्रा ही हमारे जैविक क्रियाओं के संपादन और जीव शरीर के आकार, प्रकार तथा उसकी कार्यकी को निर्धारित करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो इस चैप्टर से हम जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर है उसको डिस्कस करेंगे बच्चों। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला है, जीन स्तर पर प्रेरण करने वाले हार्मोन होते हैं। आंसर है वसारागी। निम्न में से किस अंग में लेडिंग सेल्स या लेडिंग कोशिकाएँ पाई जाती हैं? आंसर है वृषण। इसके बाद देखिए तीसरे नंबर का क्वेश्चन, निम्न पदार्थों में से कौन सा द्वितीय दूत या सेकंड मैसेंजर कहा जाता है? तो इसका आंसर है चक्रिक एएमपी। चौथा, किस हार्मोन के प्रभाव अनुकंपी या सिंपैथेटिक तंत्रिका तंत्र के प्रभावों के समान है? आंसर है एड्रेनालिन। छठ पांचवा देखें, लैंगरहैंस के द्वीप पाए जाते हैं। थर्ड है आंसर अग्नाशय में। सिक्स नंबर का क्वेश्चन देखिए, संकटकालीन हार्मोन है एड्रेनालिन, आंसर है इसका। ग्लूकेगॉन का स्रावण होता है, ग्लूकेगॉन का स्रावण होता है लैंगरहैंस समूह की अल्फा सेल्स के द्वारा। आठवां देखो बच्चों, पिट्यूटरी ग्रंथि द्वारा निम्नलिखित में से किसकी स्रावण क्रिया का नियंत्रण नहीं होता? मतलब ऐसा कौन सा सिक्रीशन है जिसका नियंत्रण पिट्यूटरी ग्लैंड से नहीं होता? उसका आंसर है सेकंड एड्रिनल मेड्यूला। अब रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। खाली स्थान हार्मोन की कमी से मानव बोना रह जाता है। उत्तर वृद्धि हार्मोन। दूसरा, हमारे शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि का नाम है थायराइड। तीसरा, घेंघा रोग खाली स्थान की कमी के कारण होता है, जो है आयोडीन थायरॉक्सिन हार्मोन। चौथा, पीयूष ग्रंथि खाली स्थान में पाई जाती है, उत्तर है मस्तिष्क। अब सत्यासत्य देखें, हार्मोन नलिका विहीन ग्रंथियों के स्राव है सत्य। एड्रिनल ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि तथा पीयूष ग्रंथि को संकटकालीन ग्रंथि कहते हैं, असत्य। इसका उल्टा है ये। अग्नाशय।